नमस्कार हिंदुस्तान टूड़े देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ भूमी का आए देखिए खबर रास्ते में ही कहीं रोक क्यों नहीं गया बताया जा रहा है कि रास्ते में कहीं पर इनको कोई टेस्ट नहीं किया गया ऐसे में सोशल डिस्टेंसिंग और परिवहन यमों की धचे उड़ाते हुए लंबी दूरी ते करने वाले भानों में सवार मज़ूरों में यदि कोई होगा तो इसका खामियाजा पूरे जिले को भोगना पड़ेगा इस मामले पसे मों लक्षमन सिंग सारस का कहना है कि सभी मज़ूरों के नाम पते नोट कर लिए और इन्हें फिलाल कॉरिंटाइन सेंटर में रखा गया है इनके स्क्रीनिंग के लिए डॉक्टरों की टीम भ इस दिया चाएगा ब्यूरो रिपोर्ट हिंदुस्तान टुड़े अधा बता दिया ऊंको वह मालिक का बाड़ा ने के लिए तो झौख इंगा बोल टिया ओधर संग उसका गाम पताना इसका गाम का जागा तो वस्तों अलग जर्वा कना हो तो शेंटर देखको कि सेंटर में चोड़ दी वह अलग जाएगा को बोल गया है कि रास्ते में जाना है जाना है कि इसका नाम है कि इसका नाम क्या है कि कहां जाना है कि इसका नाम कि इसका नाम कितनी है सर आज दो ट्रक मजदूर यह लगवक्त देड़ समझदूर मोगा में आकर के छोड़ा गया है सर क्या है कि मजदूर कहां से आए है और इनकी वेवस्ता आगे कि क्या वाप यह मजदूर प्राप जानकारी के अनुसार ट्रक में बैठ कर जो है तेलंगाना से आये हुए है और जैसी मुझे जानकारी मिली मैं समय में यहां पर आ गया हूँ और इनकी ववस्ता की जा रही है और इनको सब का नाम लिख लिए है इनको कौरिंटर्स सेंटर में अभी हम लेके जा रहा है इनकी भोजन की विवस्ता की जाएगी और तदकालिक रूप से सर्प्रत्रम इनको बिसकृट और चाय नास्ते की विवस्ता की गई है और क्वारिंटेन सेंटर हम ले जाने के बाद जो है डाक्टर की टीम महाँ पर आ रहे सबका स्केनिंग कराने के बाद और भोजन कराने के बाद जो है संबंदित ग्राम पंचेट को दिज़ा जाएगा